साथियों, Krishi Vigyan में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे pretilachlor 50% EC का जो herbicide आता है उसके बारे में। इसमें हम बात क्या करेंगे कि प्रीटिलाक्लोर कौन-कौन सी कंपनियां बनाती हैं, प्रीटिलाक्लोर के काम करने का तरीका क्या है, इसकी मात्रा क्या होनी चाहिए, इसको कब प्रयोग करना है और इसको कैसे प्रयोग करना है। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि प्रीटिलाक्लोर को बनाने वाली अच्छी-अच्छी कंपनियां क्या हैं। तो सिंजेंटा रिफिट नाम से बनाती है, टाटा प्रीत नाम से बनाती है और जो धानुका क्रेज नाम से बनाती है और नागार्जुन इरेज नाम से बनाता है। इसके अलावा इंडो स्विस जो है स्विफ्ट नाम से बनाता है और इंडियन क्राफ्ट केमिकल्स जो है वो रेसिट नाम से बनाता है। इसके अलावा और भी आपको मार्केट में अलग-अलग कंपनियों के प्रोडक्ट मिल जाएंगे। मगर ध्यान रखिए कि जब भी प्रयोग करना है ना है किसी अच्छी कंपनी का प्रयोग करें। अब हम बात करते हैं कि प्रीटिलाक्लोर कौन-कौन से खरपतवार को नियंत्रित करता है, इसके वीड कंट्रोल करने का दायरा क्या है। तो ये जो मोनोकोरिया वेगिनेलिस है जिसको ननका बोलते हैं, या ये ज़्यादातर ऐसे धान में उगता है जहाँ पर पानी या जल भराव की समस्या रहती है, तो ये जलीय खरपतवार एक प्रकार का है। और दूसरा जो ख़त्म करता है वो इक्लेप्टा अल्बा जिसको भृंगराज भी बोलते हैं, इसको ख़त्म करता है। और लडविगिया परविफ्लोरा, तो ये चौड़ी पत्ती में इन तीन चौड़ी पत्तियों को धान में ख़त्म करने वाला खरपतवार नाशी है प्रीटिलाक्लोर। और आगे जो है वो इक्नोक्लोवा कोलोना, जंगली झंगोरा या झरवा भी बोलते हैं। अगला जो जंगली धान इक्नोक्लोवा क्रसगेली, इसका जो बोटेनिकल नेम है। साइप्रस इरिया मोथा और साइप्रस डिफार्मिस, ये मोथा की मतलब दो अलग-अलग स्पीसीज हैं, तो साइप्रस इरिया और साइप्रस डिफॉर्मिस, इसको भी ये प्रीटिलाक्लोर अच्छी तरीके से कंट्रोल करता है। लेप्टोक्लोवा चाइनेंसिस, इस प्रकार की जो घास, और पेनिकम रेपेंस इस प्रकार का जो आपको दिखता है, और फेमरी स्टाइलिस मिलिसिया, इस प्रकार की घासों को ये प्रीटिलाक्लोर ख़त्म करता है। इनमें से जो आ, ये बोटेनिकल नेम लिखे हैं, अगर आपको इनके हिंदी नाम है तो प्लीज़ कमेंट करके आप हमें बताइए कि आपके लोकल एरिया में इसको हिंदी में क्या कहते हैं, ताकि हमें एक ओवरव्यू मिल सके आगे आने वाले वीडियो में इनको प्रयोग करने के लिए। अब हम बात करें इसके डोजेज की, ये प्रयोग कितना करना है, तो इसकी डोज साथियों 50 एम एल प्रति एकड़, यानी एक एकड़ में आधा लीटर मात्रा जो है वो पर्याप्त रहती है प्रीटिलाक्लोर की। बात करें इसके एप्लीकेशन मेथड की, तो इसमें तीन प्रकार से इसको अप्लाई कर सकते हैं जो साइंटिफिक मेथड है अप्लाई करने का। एक तो आप इसका स्प्रे कर सकते हैं। पहला मेथड जो है वो स्प्रे कर सकते हैं। दूसरा जो तरीका है उसमें आप सैंड में मिला के इसको बिखेर सकते हैं खेत में। तीसरा जो पेप्सी के पाँच पाँच सौ एम एल वाले बोतल आते हैं उनमें आप इसको भर के और क्या करेंगे, भरने के बाद यहाँ पर एक बीच में छेद कर लेंगे और पूरे खेत में इसको इस प्रकार से समान रूप से बिखेर देंगे। तो ये जो साइंटिफिक मेथड हैं अप्लाई एप्लीकेशन के प्रेटिलाक्लोर के ये हैं। कुछ लोग इसको खाद में भी मिला के बो देते हैं, तो वो कहाँ तक सही है कहाँ तक नहीं सही है, क्योंकि कंपनी जो बनाती है वो इसका संस्तुति देती नहीं है कि इस आप इस प्रकार से इसको प्रयोग कीजिए। तो आप इन तीन प्रकार से ही इसको प्रयोग कर सकते हैं। और ध्यान रहे समान रूप से पूरे खेत में ये डाल दीजिए। और इसमें क्या होता है, ये फैलता है, यहाँ पर डालोगे ये इधर इधर को फैलेगा, नीचे को फैलेगा, तो नहीं भी कहीं पड़ेगा तब भी ये पूरे खेत में आपके फैल जाएगा। आगे बात करते हैं इसके Mode of Action के, ये किस प्रकार से काम करता है। तो Mode of Action से पहले ये हम समझ लें कि ये किस प्रकार का हर्बिसाइड है। ये pre emergence herbicide, selective herbicide है। प्री इमरजेंस का मतलब क्या हुआ, जो हमारी वीड हैं उनके जर्मिनेशन से पहले इसको प्रयोग करना चाहिए, यानी तीन से पाँच दिन के अंदर इसका प्रयोग हो जाना चाहिए। सेलेक्टिव हर्बिसाइड का मतलब ये है कि ये सेलेक्टिव क्रॉप के लिए बनाया गया है। जैसे धान में धान में आप डालोगे तो धान कभी भी ख़त्म नहीं होगा, कभी भी ये मतलब कि बेकार नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ घास जाएगी, तो इसके बोलते हैं सेलेक्टिव हर्बिसाइड। ब्रॉड स्पेक्ट्रम क्या होता है, जब कोई भी हर्बिसाइड, इंसेक्टिसाइड, फंजीसाइड जब बहुत सारे फंगस को, पेस्ट को या फिर वीड्स को कंट्रोल करता है तो उसको बोलते हैं ब्रॉड स्पेक्ट्रम। ब्रॉड स्पेक्ट्रम यहाँ पर बात हो रही है हर्बिसाइड की, ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड होते हैं, ब्रॉड स्पेक्ट्रम हर इंसेक्टिसाइड होते हैं और ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होते हैं, ठीक है। और इसका जो Mode of Action क्या है, ये जैसे हमारा पौधा है यहाँ पर, तो ये ऊपर से सूट निकला और नीचे ये क्या रूट निकली नीचे से, तो ये क्या करता है, इसके सूट में एंट्री करता है और ये पूरे पौधे में ट्रांसलोकेट हो जाता है, और इसके रूट में, इसकी जड़ में एंट्री करता है और पूरे पौधे में ट्रांसलोकेट हो जाता है। इस प्रकार से ये क्या करता है, पूरे पौधे को खराब कर देता है, सड़ा देता है। और इस प्रकार से ये जो pretilachlor 50% EC है खरपतवार को मारने का काम करता है। इसके एप्लीकेशन टाइम की अगर बात करें, हमारे दिमाग में जो हमारे साथी स्कूल में पढ़ते रहते हैं उनसे कई बार सवाल पूछा जाता है कि ये तीन दिन में, तीन दिन के बाद प्रयोग करें या चार दिन के बाद प्रयोग करें, पाँच दिन के बाद प्रयोग करें, छः दिन के बाद, एक हफ्ते में, एक हफ्ते के बाद प्रयोग करें। तो पहली बात आप समझ लीजिए, प्री इमरजेंस का मतलब ये है कि घास जमने से पहले इसका प्रयोग होना चाहिए। और जो कंपनियां इनको बनाती हैं उनका जो रिकमेंडेशन है वो कहती हैं इनको 3 से 5 दिन के अंदर प्रयोग करना चाहिए। एक हफ्ते के बाद प्रयोग करोगे, हो सकता है कुछ घासें जमाएं, बड़ी हो जाएं, उन पे ये अच्छा काम ना करे। उससे पहले अगर मान लो जिस दिन लगाया उस दिन डाल दिया तो जब तक इन ये घास के इमरजेंस का समय आएगा तब तक हो सकता है इसका जो वेटिंग पीरियड है वो थोड़ा कम हो जाए, तो उतने इफेक्टिव तरीके से इसका कंट्रोल ना हो पाए। तो इस प्रकार से इसको 3 से 5 दिन के अंदर अंदर प्रयोग करना चाहिए। उम्मीद है साथियों आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा, और लेक्चर अच्छा लगा हो तो आप अपने कम्युनिटी में इसको शेयर कीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन और लोगों तक पहुंच सके। और इस पर इसी प्रकार से हम और वीडियो आपके लिए बना के लाते रहेंगे। हमें दीजिए इजाज़त। Thank you, thank you very much.